नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल Hindi sahitya warta में। दोस्तों आज हम एल टी टेट हिंदी के आंसर की आपके बीच में डिस्कस कर रहे हैं। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं प्रश्न नंबर एक से। देखिए दोस्तों, सबसे पहला जो प्रश्न है, बादल शब्द का पर्यायवाची नहीं है। तो इसका जो राइट आंसर होना था दोस्तों वो है ऑप्शन ए जलज। क्लियर है। अगला जो प्रश्न है देखिए, कौन सा शब्द शुद्ध है? तो शुद्ध जो इसका रूप है दोस्तों वो है ऑप्शन सी श्रृंगार। अगला प्रश्न देख लेते हैं, हिंदी वर्णमाला में प्रत्येक वर्ग का पहला, तीसरा और पांचवा वर्ण क्या कहलाता है? तो दोस्तों पहला, तीसरा और जो पांचवा वर्ण कहलाता है वो कहलाता है अल्प वर्ण, अल्प प्राण। क्लियर है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, दिनेश और सुरेश घनिष्ठ मित्र हैं, इस वाक्य में अव्यय शब्द कौन है? तो इस वाक्य में जो अव्यय है दोस्तों वो है ऑप्शन सी और। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला जो प्रश्न है देखिए, घ का उच्चारण स्थान क्या है? तो दोस्तों घ का जो उच्चारण स्थान है वो है कंठ, क्योंकि क वर्ग के अंतर्गत जितने भी वर्ण होते हैं उनका जो उच्चारण स्थान क्या माना जाता है, कंठ माना जाता है, गला। क्लियर है। अगला प्रश्न देखिए, प्रत्येक शब्द का संधि विच्छेद क्या है? तो प्रत्येक शब्द का जो सही संधि विच्छेद है दोस्तों वो है प्रति जमा एक, प्रत्येक। तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए। अगला जो प्रश्न है दोस्तों, प्रश्न नंबर सात, काठ का उल्लू मुहावरे का क्या अर्थ है? तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो होगा अत्यंत मूर्ख, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न देख लेते हैं दोस्तों, सांप छछूंदर की गति होना मुहावरे का अर्थ क्या है? तो सांप छछूंदर की गति होना होता है दोस्तों दुविधा में होना, है ना, असमंजस की स्थिति में होना, तो उसको क्या कहते हैं, सांप छछूंदर की गति होना। अगला प्रश्न है दोस्तों, पथभ्रष्ट में कौन सा समास है? तो पथभ्रष्ट में जो समास है दोस्तों वो है तत्पुरुष समास। तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन सी। उर्दू शब्द का अर्थ क्या है? तो उर्दू का जो सही शब्द है, अर्थ है दोस्तों वो है ऑप्शन ए शिविर। क्लियर है। फिर आता है प्रश्न नंबर ग्यारह दोस्तों, आईनी अकबरी की रचना किसने की? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होना था वो है अबुल फजल। क्लियर है। ये प्रश्न आसान प्रश्न था वैसे तो। इनमें से कौन सा संकर शब्द नहीं है? संकर शब्द ऐसे शब्द दो दो भाषाओं से मिलकर बने हों, ठीक है, उन्हें क्या कहा जाता है, संकर शब्द कहा जाता है। तो इसका जो राइट आंसर होना था दोस्तों ऑप्शन ए। अगला जो प्रश्न है दोस्तों, प्रश्न नंबर तेरह, शुद्ध वाक्य कौन सा है? तो इसमें देखिए दोस्तों केवल और मात्र दोनों चीजें साथ में आ रही हैं, केवल और मात्र दोनों चीजें तीन वाक्यों में साथ आ रही है, लेकिन जो तीसरा जो वाक्य है देखिए, ठीक है ना, ऑप्शन सी, तो वो इसका क्या होना था, राइट आंसर होना था। शब्द केवल संकेत हैं। संकल्प शब्द में कौन सा उपसर्ग है? तो दोस्तों संकल्प शब्द में जो उपसर्ग है देखिए वो है ऑप्शन बी सम। क्यों? क्योंकि ये जो सम है दोस्तों इसमें म हलंत है और ये हमारे उपसर्ग में आता है, इसलिए इसमें कौन सा होना था, सम उपसर्ग होना था। क्लियर है।
अगला है देखिए, पुजारिन शब्द में कौन सा प्रत्यय है? तो पुजारिन में इन प्रत्यय होगा आखिर का, ठीक है। तो इसका ऑप्शन क्या था? ए। श्वेत का विलोम होता है, श्वेत का मतलब होता है सफेद और सफेद का उल्टा क्या होता है दोस्तों? श्याम। तो इसका होना था right answer Shyam, option C. अगला जो प्रश्न है दोस्तों, प्रश्न नंबर सत्रह, प्रसाद का नाटक कौन सा नहीं है? तो दोस्तों प्रसाद का जो नाटक नहीं है देखिए वो है ऑप्शन डी, दुर्गावती। अगला प्रश्न है देखिए, अंश और अंश का क्रमानुसार अर्थ बताओ या अर्थ क्या है। देखिए अंश का मतलब होता है भाग और अंश का मतलब होता है दोस्तों बाजू या कंधा। तो इसका जो राइट आंसर होना था वो होना था ऑप्शन ए। क्लियर है। फिर उसके बाद प्रश्न नंबर उन्नीसवां देख लीजिए दोस्तों, ये कह रहा है कि किए गए उपकार को न मानने वाला क्या कहलाता है। तो दोस्तों ये प्रश्न बहुत बार एग्जाम में पूछ लिया जाता है, तो उसको कहते हैं कृतघ्न। किए हुए उपकार को न मानने वाले को क्या कहते हैं? कृतघ्न। ठीक है दोस्तों, अगला है कि प्राचार्य ने कहा कि स्कूल तीन दिन बंद रहेगा, यह कौन सा वाक्य है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो होगा मिश्र वाक्य, क्योंकि मिश्र वाक्य की पहचान क्या होती है कि जिन वाक्यों के अंत में क्या आए, की आए, है ना। तो की से हम इसको पहचानते हैं, जहां पर एक वाक्य दूसरे वाक्य पर निर्भर है। देखिए पहले वाक्य से हमें कंप्लीट नहीं हो रहा था कि पता नहीं चल रहा था कि पूरा क्या कह रही है। जैसे प्राचार्य ने कहा, हमें एग्जैक्ट मालूम नहीं था कि क्या कहा, तो दूसरे वाक्य के साथ साथ पहला वाक्य क्या है दूसरे वाक्य पर निर्भर है। हम उस सुनने के लिए बेचैन हैं कि क्या कहा, ठीक है ना, कि पहली चीज जो है दूसरी चीज पर क्या है एक तरीके से निर्भर है, तो उसे क्या कहते हैं, मिश्र वाक्य कहते हैं। क्लियर है दोस्तों। अगला जो प्रश्न है देखिए प्रश्न नंबर 21, कर्फ्यू नाटक के लेखक कौन है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होना था ऑप्शन ए, ऑप्शन ए इसका सही आंसर होना था दोस्तों लक्ष्मी नारायण लाल। अगला जो प्रश्न है देखिए, शुद्ध शब्द छांटिए। तो देखिए ये दोस्तों ये बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है इस शब्द को भी, तो इसका जो राइट आंसर था कवयित्री, कवयित्री, ठीक है। अगला शब्द है देखिए, पितृ शब्द में इक प्रत्यय लगा, लगाने से क्या शब्द बनेगा? तो इसका जो सी है दोस्तों बिल्कुल राइट आंसर है पैतृक, ठीक है। कलम का सिपाही किसकी जीवनी पर आधारित रचना है? दोस्तों कलम का सिपाही किसे कहा जाता है, हम सब जानते हैं प्रेमचंद जी को। अगला प्रश्न है दोस्तों, वृक्ष से पत्ता गिरता है, इस वाक्य में कारक है, तो इसमें कौन सा कारक है दोस्तों? अपादान। अपादान का मतलब होता है कि पत्ता क्या हो रहा है, वो उसकी जुदाई हो रही है पेड़ से, एक तरीके से वो अलग हो रहा है, ठीक। अगला जो प्रश्न है देखिए, करता हुआ वध बैरियों का बैर शोधन के लिए रण मध्य फिरने लगा, वह अति दिव्य द्युति धारण किए, यहाँ कौन सा रस है? तो दोस्तों इसमें देखिए युद्ध की बात की गई है तो वीर रस की बात होगी इसमें, ठीक है ना, इसमें ऑप्शन सी सही होगा, वीर रस। क्लियर है दोस्तों। ऊष्म व्यंजन कौन सा है? तो दोस्तों ऊष्म जो व्यंजन है, ऐसे व्यंजन जिनके उच्चारण करते समय ऊष्मा हमारे मुख से क्या निकले, मुख विवर से ऊष्मा निकले, ठीक है। तो श इसका क्या होना था, राइट आंसर होना था, ठीक है ना, श शलगम वाला, तो ऑप्शन ए। अगला है देखिए प्रश्न नंबर 28 दोस्तों, इनमें से ह्रस्व स्वर नहीं है, अ, इ, उ और ए। तो इसका जो राइट आंसर होना था दोस्तों वो होना था ऑप्शन डी।
क्लियर है? अगला प्रश्न देख लेते हैं दोस्तों। अगला जो प्रश्न है देखिए, थोड़ा पानी दीजिए वाक्य में थोड़ा क्या है? में अव्यय है। अगला प्रश्न देख लेते हैं दोस्तों, सरकारी पत्र की भाषा कैसी होनी चाहिए? तो दोस्तों जो सरकारी पत्र होते हैं उनकी भाषा कैसी होती है? हमेशा औपचारिक होती है। तो इसका ऑप्शन क्या होना था? ऑप्शन डी इसका सही होना था। अगला जो प्रश्न है देखिए, हिंदी साहित्य युग और प्रवृत्तियां, तो इसके जो लेखक हैं दोस्तों वो हैं डॉक्टर शिव कुमार शर्मा। अगला प्रश्न है देखिए दोस्तों, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने हिंदी साहित्य इतिहास को कितने कालों में विभक्त किया है? तो ये चार होंगे दोस्तों, ऑप्शन बी इसका सही होना था। अगला जो प्रश्न है दोस्तों देखिए वो है कीर्तिलता की रचनाकार कौन है? कीर्तिलता है ना, अगर आपने हमारी हिंदी साहित्य की पीछे वाली वीडियोस देखी होंगी दोस्तों तो उसमें हमने अच्छे से ये चीज़ बताई थी कि कीर्तिलता के बारे में अवहट्ट में लिखी है, विद्यापति के द्वारा लिखी गई रचना है। क्लियर है दोस्तों? तो इसका ऑप्शन बी होना था सही आंसर। अगला देखिए, राहुल सांकृत्यायन ने कुल कितने सिद्धों के नामों का उल्लेख किया है? ठीक है दोस्तों, तो इसका जो राइट आंसर है देखिए वो है चौरासी। कितने हैं? चौरासी। तो दोहा कोश की रचयिता कौन है? ठीक है दोस्तों, दोहा कोश के रचयिता कौन है? सरप्पा। इसका ऑप्शन सी इसका सही होना था। दोहा कोश के रचयिता कौन है? सरप्पा। कबीर किस काव्यधारा के कवि हैं? तो दोस्तों जो कबीर हैं वो ज्ञानाश्रयी या ज्ञानमार्गी कवि कहे जाते हैं। ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर होना था वो होना था ऑप्शन बी। क्लियर है? अगला प्रश्न देख लेते हैं दोस्तों। अगला जो प्रश्न है, डॉक्टर रामकुमार वर्मा ने कबीर की भाषा को क्या नाम दिया है? खिचड़ी भाषा। ठीक है दोस्तों, अगली जो अगला जो प्रश्न है देखिए, जायसी द्वारा रचित महाकाव्य का क्या नाम है? तो जायसी का जो महाकाव्य है दोस्तों पद्मावत है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। कौन सा जोड़ा सही है? देखिए, सूरदास कृष्ण गीतावली गलत है, तुलसीदास विनय पत्रिका ठीक है, जायसी दोहावली गलत है, और कुतुबन का चंदायन तो ये भी क्या है? गलत है। तो सही आंसर क्या होगा? Option B. क्लियर है दोस्तों? सूरदास के गुरु कौन थे? तो सूरदास के गुरु थे दोस्तों वल्लभाचार्य, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न देख लेते हैं दोस्तों, तुलसीदास ने गीतावली में किस भाषा का प्रयोग किया है? तो दोस्तों तुलसीदास की जो गीतावली लिखी गई उन्हें उन्होंने किस भाषा में लिखा उसको? ब्रज भाषा में। देखिए इसको किस भाषा में लिखा है? ब्रज भाषा में। ऑप्शन डी इसका सही होगा। अगला है कि रीतिकालीन रीतिमुक्त काव्यधारा के कवि हैं। तो रीतिमुक्त काव्यधारा काव्यधारा के जो कवि हैं दोस्तों वो है ऑप्शन सी घनानंद। नरसी जी रो माहिरो किसकी रचना है? तो दोस्तों ये है मीराबाई की रचना। क्लियर है? अगला प्रश्न है देखिए, पद्माकर द्वारा लिखित कौन सी रचना है? तो इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों प्रबोध पचासा। क्लियर है? प्रबोध पचासा। अगला जो प्रश्न है दोस्तों वो है प्रश्न नंबर 45, बिहारी रीतिकाल की किस काव्य काव्यधारा के कवि हैं? जो तो बिहारी थे दोस्तों वो थे रीति सिद्ध।
ठीक है, अगला जो प्रश्न देख लेते हैं दोस्तों, अगला जो प्रश्न है, शिवा बावनी किस कवि की रचना है? तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो होगा भूषण। ठीक है, रीतिकाल को श्रृंगार काल नाम किसने दिया है? तो श्रृंगार काल नाम दिया दोस्तों विश्वनाथ प्रसाद मिश्र ने, जबकि मिश्र बंधु ने दिया था अलंकृत काल। ठीक है ना। किस बादशाह ने मलिक मोहम्मद जायसी की कुरूपता का मजाक उड़ाया था? तो ये थे शेरशाह सूरी, ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है दोस्तों, गणपति चंद्रगुप्त ने हिंदी का प्रथम कवि किसे माना है? तो गणपति चंद्रगुप्त ने माना है दोस्तों शालिभद्र सूरी को। इसका राइट आंसर ऑप्शन डी होगा। निम्नलिखित दोहा किस कवि द्वारा लिखित है? मेरी भव बाधा हरो राधा नागरी सोई, जातन की झाई परे श्यामू हरित दुती होई। तो ये जो पंक्तियां दोस्तों ये किसकी हैं? ये हैं ऑप्शन बी बिहारी की। क्लियर है दोस्तों, इसका जो राइट आंसर होगा बिहारी। ठीक है, चरण कमल बंदो हरिराई, जाकी कृपा पगों पर गिरी लधें, अंधे को सब कुछ दर्शाई। तो देखिए दोस्तों, आपने यहीं से अंधे से ही इसको एग्जैक्ट पता लगाना था, तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों सूरदास। ठीक है, अगला जो प्रश्न है देखिए, लोग हैं लागी कवित बनावत, मोही तो मेरे कवित बनावत। तो ये जो पंक्तियां दोस्तों वो ये हैं ऑप्शन बी घनानंद की। तो इसका राइट आंसर क्या होना था? घनानंद। अगला प्रश्न देख लेते हैं दोस्तों। अगला है कि भावविलास के रचयिता कौन है? तो दोस्तों भावविलास के जो रचयिता हैं वो हैं देव। क्लियर है। मैथिल कोकिल के रूप में कौन कवि विख्यात हैं? तो देखिए मैथिल कोकिल कहा जाता है विद्यापति को। ठीक है, और इनकी जो रचना थी पदावली थी दोस्तों, उसी के चलते इनको क्या कहा गया था? मैथिल कोकिल की संज्ञा दी गई थी। गोस्वामी विठलनाथ ने पुष्टि मार्ग का जहाज किसे कहा है? तो देखिए दोस्तों पुष्टि पुष्टि मार्ग का जहाज किसे कहते थे? सूरदास जी को कहा है उन्होंने। अगला जो प्रश्न है देखिए, कवि भूषण ने मुख्यतः किस रस में रचनाएं रची? तो भूषण एकमात्र ऐसे जो थे रीतिकालीन कवि जिन्होंने वीर रस की रचनाएं रची थी। अगला प्रश्न है, भारत दुर्दशा नाटक किसके द्वारा लिखित है? तो भारत दुर्दशा लिखा है दोस्तों, किसने लिखा है? ये लिखा है भारतेंदु हरिश्चंद्र जी ने। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए, राष्ट्रकवि के रूप में किसे जाना जाता है? तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो होगा मैथिली शरण गुप्त। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला है भरत भारत भारती के रचनाकार कौन हैं? तो दोस्तों भारत भारती के जो रचनाकार हैं ये भी मैथिली शरण गुप्त ही हैं, ऑप्शन ए इसका सही होगा। अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध द्वारा लिखित खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य कौन सा है? तो इनका जो प्रथम महाकाव्य है दोस्तों वो है प्रिय प्रवास। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न कहते हैं, अधखिला फूल हरिऔध की कौन सी रचना है? तो दोस्तों ये है इनका उपन्यास।
फिर आता है उसके बाद इन्होंने दो उपन्यास लिखे, अधखिला फूल और ठेठ हिंदी का ठाट। ठीक है, कश्मीर सुषमा किस कवि की रचना है? तो दोस्तों इसका आंसर होना था ऑप्शन बी श्रीधर पाठक। निराला द्वारा लिखित प्रसिद्ध शोक गीत है सरोज स्मृति। दोस्तों ये सब लोग जानते हैं। अगला जो प्रश्न है देखिए, कंकाल और तितली किस विधा की रचनाएं हैं? तो ये हैं उपन्यास विधा की रचनाएं। किसकी हैं ये? जयशंकर प्रसाद की कंकाल, तितली और इरावती इनका आधा उपन्यास था। क्लियर है दोस्तों। जो प्रश्न देखिए, दीपशिखा और यामा किसकी रचनाएं हैं? तो दोस्तों ये जो रचनाएं हैं ये है महादेवी वर्मा जी की, तो ऑप्शन सी इसका सही होगा। फिर उसके बाद आता है प्रकृति के सुकुमार कवि के रूप में किसे जाना जाता है? तो दोस्तों प्रकृति का सुकुमार कवि कहा जाता है, प्रकृति का सुकुमार कवि कहा जाता है सुमित्रा नंदन पंत को। क्लियर है। अगला जो प्रश्न होगा, प्रयोगवाद का प्रवर्तक किसे माना जाता है? तो दोस्तों जो प्रयोगवाद के प्रवर्तक हैं वो माना जाता है अज्ञेय को। संस्कृति के चार अध्याय की रचना किसकी है? ठीक है, जो संस्कृति के चार अध्याय हैं दोस्तों ये है दिनकर की। क्लियर है। अगला जो प्रश्न है दोस्तों, महादेवी वर्मा का ज्ञानपीठ से पुरस्कृत कौन सी रचना है? तो महादेवी वर्मा की होना था यहाँ पर कि महादेवी वर्मा की ज्ञानपीठ से पुरस्कृत कौन सी रचना है? तो ये है दोस्तों यामा पर इनको ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला है। उत्तर प्रियदर्शी किस विधा की रचना है? तो इसका जो सही आंसर होना था दोस्तों ये है इनका नाटक, गीति नाट्य है ये। क्लियर है। एक कंठ विषपाई के रचनाकार, तो एक कंठ विषपाई दोस्तों ये है दुष्यंत कुमार का। क्लियर है। अगला है कि प्रगतिशील लेखक संघ की स्थापना कब हुई? तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन सी 1936। अगला प्रश्न है दोस्तों देखिए, कौन सी रचना सुदामा पांडे धूमिल द्वारा रचित है? कल सुनना मुझे, चांद का मुंह टेढ़ा है, भूरी भूरी खाक धूल या झांसी की रानी। तो इसमें जो राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन ए कल सुनना मुझे। परिंदे कहानी के लेखक कौन हैं? तो दोस्तों जो परिंदे कहानी लिखी है ये लिखी है निर्मल वर्मा ने, तो ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही आंसर होना था। गजाधर बाबू किस कहानी का पात्र है? तो गजाधर बाबू जो कहानी के पात्र हैं दोस्तों यह वापसी कहानी के। क्लियर है। अगली जो रचना है देखिए, पुरस्कार कहानी के लेखक कौन है? तो इस रचनाकार, इसके रचनाकार कौन है? जयशंकर प्रसाद। तो पुरस्कार कहानी किसकी है दोस्तों? जयशंकर प्रसाद की। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? जयशंकर प्रसाद। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला जो प्रश्न है वो है कमलेश्वर की कहानी संग्रह का नाम है। तो देखिए दोस्तों इनका जो कहानी संग्रह था वो है खोई हुई दिशाएं। क्लियर है दोस्तों। अगला प्रश्न है, निराला ने किस पत्र का संपादन किया? तो निराला ने जो पत्र का संपादन किया था दोस्तों वो था दिनमान।
क्लियर है? फिर उसके बाद देखिए दोस्तों, अंधेरे में कविता के रचनाकार, तो इसके जो रचनाकार थे दोस्तों वो है गजानन माधव मुक्तिबोध, अंधेरे में कविता। क्लियर है? ऑप्शन बी इसका सही होना था। ग्राम लक्ष्मी की उपासना निबंध के लेखक कौन है? तो दोस्तों इसके लेखक हैं विनोबा भावे, ऑप्शन ए। एक घूंट एकांकी के लेखक कौन है? तो दोस्तों इस एकांकी के जो लेखक हैं वो हैं जयशंकर प्रसाद, बिल्कुल ठीक है, ऑप्शन बी इसका। उसके बाद है मारेसिक मोही कुठाव निबंध के लेखक कौन हैं? तो दोस्तों इनके लेखक जो हैं वो हैं चंद्रधर शर्मा गुलेरी। क्लियर है? अगला है कि दरियाई घोड़ा कहानी संग्रह के लेखक कौन है? तो दरियाई घोड़ा कहानी किसकी है दोस्तों? ये है उदय प्रकाश की। क्लियर है? ऑप्शन सी। फिर आता है जमीन पक रही है, यह काव्य संग्रह किसका है? तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो होगा ऑप्शन ए केदारनाथ सिंह। फिर उसके बाद आता है दोस्तों मानस का हंस किसकी जीवनी पर आधारित उपन्यास है? तो दोस्तों जो मानस का हंस है देखिए यह है तुलसीदास की जीवनी पर आधारित। ठीक है, ऑप्शन डी इसका सही होना था। फिर उसके बाद आता है दोपहर का भोजन कहानी के लेखक कौन है? तो दोपहर का भोजन जो कहानी लिखी है दोस्तों ये लिखी है अमरकांत ने। क्लियर है? फिर उसके बाद आता है एक नदी इरावती निबंध के लेखक, तो इसके जो राइट आंसर होगा दोस्तों option C Vidyanivas Mishra. Doctor Ramkumar Verma द्वारा लिखित एकांकी, तो इनके द्वारा लिखित जो एकांकी है दोस्तों वो है भाग्य नक्षत्र। अगला प्रश्न देखिए, वैदिकी हिंसा हिंसा न भवती प्रहसन के लेखक हैं। तो दोस्तों इसके जो लेखक हैं वो हैं भारतेंदु हरिश्चंद्र, ऑप्शन सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर होना था। प्रेमचंद द्वारा लिखित अंतिम अधूरा उपन्यास कौन सा है? तो इनका जो अधूरा उपन्यास है वो है मंगलसूत्र, ऑप्शन बी। स्नेह निर्जर स्नेह निर्जर बह गया है, रेत ज्यों तनु रह गया है, तो इस कविता के रचयिता हैं दोस्तों सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, ऑप्शन डी इसका सही आंसर है। दिनकर द्वारा लिखित निबंध है नेता नहीं नागरिक चाहिए, तो इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन सी। उसके बाद अगला प्रश्न आता है कि भारतेंदु हरिश्चंद्र द्वारा संपादित संपादित पत्रिका, तो इनके द्वारा संपादित जो पत्रिका थी दोस्तों वो है कवि वचन सुधा, ऑप्शन ए। यशोधरा कविता के रचनाकार, तो इस कविता के रचनाकार हैं मैथिली शरण गुप्त। फिर उसके बाद आता है इनमें से कौन कफन कहानी का पात्र नहीं है? तो देखिए दोस्तों इसमें जो राइट आंसर होना था मधुआ, ऑप्शन। एक बार प्रश्न फिर से देख लेते हैं दोस्तों, इनमें से कौन कफन कहानी का पात्र नहीं है, नहीं पूछा गया है, तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन बी मधुआ। उसके बाद है कि उद्देश्य और विधेय किसके अवयव होते हैं? तो देखिए दोस्तों उद्देश्य और विधेय जो अवयव होते हैं ये होते हैं वाक्य के।
यहाँ पर एक चिन्ह दिया हुआ दोस्तों, इसको क्या कहते हैं? ऊपर डॉट लगाया हुआ है, नीचे बिंदी लगाई हुई है, तो उसको क्या कहते हैं दोस्तों? इसे कहते हैं, इसका जो राइट आंसर होना था ऑप्शन बी, अर्धविराम। शब्द शक्ति के कितने भेद होते हैं? तो दोस्तों अभिधा, लक्षणा और व्यंजना, ये तीन। क्लियर है। फिर आता है रौद्र रस का स्थायी भाव क्या है? तो दोस्तों रौद्र का मतलब होता है गुस्सा, गुस्सा का अर्थ है क्रोध, तो इसका ऑप्शन डी सही होना था। प्रश्न नंबर सौ देख लेते हैं दोस्तों। अगला है कि रूपक किसका भेद है? तो इसका जो सही आंसर है दोस्तों वो है दृश्य काव्य। अगला जो प्रश्न है दोस्तों, प्रश्न नंबर 101 देखिए, महाकाव्य किसका भेद है? तो महाकाव्य जो है दोस्तों वो है प्रबंध काव्य का भेद। तो प्रबंध काव्य में क्या होता है कि एक महाकाव्य होता है, दूसरा खंड काव्य होता है। ठीक है। अगला आता है कि यमक अलंकार कैसा अलंकार है? तो दोस्तों जो यमक अलंकार आता है वो आता है शब्द अलंकार के अंतर्गत। क्लियर है। अगला जो प्रश्न है देखिए, चरण कमल बंदो हरिराई पंक्ति में कौन सा अलंकार है? तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों रूपक अलंकार। अगला प्रश्न है पवित्र शब्द का संधि विच्छेद। तो दोस्तों संधि विच्छेद पो जमा इत्र, जहां पर ओ के बाद ई हो तो उसका क्या बन जाता है? अवि बन जाता है। ठीक है, पवित्र। क्लियर है दोस्तों। अगला जो प्रश्न है देखिए दोस्तों, जिस छंद के पहले व तीसरे चरणों या पदों में तेरह तेरह मात्राएं हो तथा दूसरे व चौथे वर्णों में ग्यारह ग्यारह मात्राएं हो, वहां पर कौन सा छंद होता है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होना था वहां पर होता है दोहा छंद। क्लियर है दोस्तों। अगला आता है कि चौपाई कैसा छंद है? तो जो चौपाई है दोस्तों वो है ऑप्शन ए सममात्रिक छंद। तो इसका ए सही आंसर होना था सममात्रिक छंद। दो टूक कलेजे के करता पछताता, पथ पर आता, पेट पीठ दोनों मिलकर हैं एक, चल रहा लकुटिया टेक। इन पंक्तियों में कौन सा रस है? तो दोस्तों इनमें जो रस होगा वो होगा करुण रस। तो उनको देख के एक तरीके से करुणा और दया आ रही है, उसको देख के जो भिक्षुक कविता से ली गई है ये पंक्तियां दोस्तों। अगला जो है देखिए, इन शब्द में गरल शब्द का विलोम छांटिए। ठीक है दोस्तों, तो गरल का उल्टा क्या होगा इसमें? अमृत। क्लियर है दोस्तों। अगला जो प्रश्न है देखिए, प्राचार्य शब्द में उपसर्ग क्या है? दो प्राचार्य में होगा दोस्तों प्र, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। उसके बाद आता है आपका प्रश्न नंबर 110। तो इसमें देखिए योगरूढ़ शब्द कौन सा है? देखिए योगरूढ़, योग का मतलब क्या होता है? जहां पर दो शब्द आपस में मिलकर एक शब्द बना रहे हों। ठीक है, तो इसमें देखिए ऑप्शन सी इसमें करेक्ट होगा, पंकज। पंकज किसको क्या कहते हैं? जो कीचड़ में जन्मे, है ना। अगला जो प्रश्न है देखिए, पश्चिमी हिंदी का उद्भव जिस क्षेत्रीय अपभ्रंश रूप में हुआ है उसका नाम क्या है?
ठीक है, पश्चिमी हिंदी का उद्भव किस क्षेत्रीय अपभ्रंश रूप में हुआ है, उसका नाम क्या है दोस्तों? वो है शौरसेनी। शौरसेनी से निकली है ना पश्चिमी हिंदी। ठीक है, आगे आता है कि अग्नि कैसा शब्द है? तो दोस्तों जो अग्नि शब्द है देखिए ये है तत्सम शब्द। अगला प्रश्न है देखिए, य र ल व कैसे व्यंजन है? तो दोस्तों ये है अंतस्थ व्यंजन, ऑप्शन बी करेक्ट आंसर होगा। फिर आता है कि संविधान की आठवीं अनुसूची में कुल कितनी भारतीय भाषाएं हैं? ऑप्शन सी बाईस। उसके बाद अगला देखिए, शुद्ध शब्द कौन सा है? बीमारी, बीमारी। फिर इसका जो राइट आंसर होना था दोस्तों ये होना था ऑप्शन डी। रामधारी सिंह दिनकर को किस रचना में ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला है? तो राइट आंसर है दोस्तों उर्वशी। फिर हम देख लेते हैं प्रश्न नंबर 117, शब्दार्थो सहितो काव्यम यह किस आचार्य द्वारा प्रदत्त है? ठीक है, तो ये जो पंक्ति है दोस्तों ये है आचार्य भामह की। तिमिर का पर्यायवाची कौन सा शब्द है? तो दोस्तों तिमिर होता है अंधेरा। ठीक है, अंधेरे का मतलब होता है अंधकार। भोजपुरी निम्नलिखित में से किस उपभाषा की बोली है? तो ये आती है बिहारी के अंतर्गत। ठीक है, ब्रजभाषा किस उपभाषा की बोली है? तो ब्रजभाषा जो है वो पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत आती है। क्लियर है दोस्तों? अब हमारा शुरू हो जाता है दोस्तों जो जीके वाला पोर्शन है वो वाला, इसको देख लेते हैं। देखिए कौन सा जोत मंडी को कुल्लू से अलग करता है? तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन ए दुलाची पास। ठीक है, ऋग्वेद में वर्णित विपाशा किस नदी का नाम है? तो विपाशा कहा जाता है दोस्तों ब्यास नदी को। ठीक है, चंबा के प्रसिद्ध मिंजर मेले में मिंजर किसका प्रतिरूप है? तो मिंजर जो है दोस्तों वो है मक्का का। अगला प्रश्न है दोस्तों, रोहतांग पास दर्रा की ऊंचाई कितनी है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी उनतालीस सौ अठहत्तर। हिमाचल प्रदेश विधानसभा में कितने निर्वाचन क्षेत्र हैं? तो दोस्तों ये है 68, ये तो आप सबको आ जाता है। उसके बाद आता है पत्थर का खेल कहाँ का प्रमुख मेला है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा हलोग। क्लियर है। नाको झील हिमाचल प्रदेश के किस क्षेत्र में स्थित है? तो दोस्तों जो नाको झील है वो है किन्नौर में। तो हिमाचल में हॉकी स्टेडियम कहाँ पर है? तो दोस्तों ये है सही आंसर शिलारू, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। निम्नलिखित में से कौन सा शिव मंदिर है? मंडी का भूतनाथ, कुल्लू का बिजली महादेव, कांगड़ा का बैजनाथ या उपरोक्त सभी? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होना था वो होना था उपरोक्त सभी। बड़ा भंगाल किस नदी का उद्गम स्रोत है? तो दोस्तों जो बड़ा बंगाल है देखिए ये है रावी नदी का। क्लियर है। फिर उसके बाद आता है दोस्तों प्रश्न नंबर 131। तो देखिए 131 में क्या कहते हैं कि विश्व का सबसे बड़ा फिल्मी शहर रामोजी फिल्म सिटी कहाँ स्थित है? तो दोस्तों ये है हैदराबाद में।
किस महिला ने एवरेस्ट को दो बार फतेह किया? तो दोस्तों इसका नाम था संतोष यादव, ऑप्शन सी। भारतीय संविधान ने समवर्ती सूची की धारणा कहाँ से ली है? तो ऑप्शन सी इसका सही होगा दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया से। गदर पार्टी का मुख्यालय किस नगर में स्थित है? प्रश्न नंबर 134 देखिए दोस्तों, इसका जो राइट आंसर होगा सैन फ्रांसिस्को, ऑप्शन बी इसका करेक्ट होगा। भारत के संविधान का अनुच्छेद 21 ए संबंधित है, तो दोस्तों ये था शिक्षा से संबंधित। क्लियर है। भारत में सन 1975 से 1977 के मध्य आपातकाल की घोषणा किस अनुच्छेद द्वारा की गई थी? तो दोस्तों ये था ऑप्शन तीन सौ बावन। क्लियर है। सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों द्वारा कौन सी धातु धातुएं प्रयोग में लाई गई थी? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, तांबा व कांस्य। अगला प्रश्न है देखिए दोस्तों, किस वर्ष सती प्रथा को गैर कानूनी घोषित किया गया? तो दोस्तों ये था अठारह सौ उनतीस में राजा राम मोहन राय के द्वारा। उस्ताद अब्दुल राशिद खान निम्नलिखित में से किस से संबंधित हैं? तो दोस्तों ये थे शास्त्रीय गायन से, संगीत से। क्लियर है दोस्तों। अगला प्रश्न देखिए, भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव को 1931 में किस दिन फांसी दी गई थी? तो 23 मार्च। ये तो सब लोगों को याद होगा जो भी युवा वर्ग है हमारा आज की डेट का। क्लियर है दोस्तों। तो महाभारत में पांडवों के लिए इंद्रप्रस्थ में किसने महल का निर्माण किया था? तो इसका जो राइट आंसर होना था दोस्तों वो है विश्वकर्मा। क्लियर है। फिर है ब्रिटिश साम्राज्य में दास व्यापार का उन्मूलन किस वर्ष में हुआ? तो ब्रिटिश साम्राज्य में दोस्तों दास व्यापार का उन्मूलन 1789। क्लियर है दोस्तों। अगला है कि लोकसभा में शून्यकाल की सर्वाधिक समय सीमा, तो ये है दोस्तों लगभग एक घंटा, अधिक से अधिक। भगवान महावीर का जन्म कब हुआ था? प्रश्न नंबर 144 देखिए, भगवान महावीर का जन्म कब हुआ था? तो महावीर का जन्म जो हुआ था दोस्तों ये हुआ था, इसका जो राइट आंसर होगा देखिए ऑप्शन डी 599 ईस्वी। चंद्रगुप्त मौर्य का पुत्र कौन था? तो दोस्तों जो चंद्रगुप्त मौर्य का पुत्र था वो था बिंदुसार, 145 का होना था ऑप्शन सी सही आंसर। ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से किस देश की राजधानी मैड्रिड है? तो दोस्तों मैड्रिड जो है वो है स्पेन की राजधानी। क्लियर है। फिर उसके बाद आता है एक सौ सैंतालीस, एक सौ सैंतालीस का जो राइट आंसर होगा दोस्तों, हाइड्रोजन का क्या रंग होता है? तो हाइड्रोजन रंगहीन होता है। क्लियर है दोस्तों, इसका ऑप्शन होगा ऑप्शन डी। शास्त्रीय नृत्य भरतनाट्यम किस राज्य की प्रसिद्ध नृत्य शैली है? तो दोस्तों ऑप्शन ए तमिलनाडु। निम्न में से कौन सा देश सार्क सदस्य नहीं है? तो इसका जो सही आंसर होना है दोस्तों वो होगा ऑप्शन ए म्यांमार। हिमाचल प्रदेश की सबसे ऊंची चोटी पर्वत शिखर शिला किस जिले में पड़ती है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी किन्नौर। यहाँ पर हमारे प्रश्न जो दोस्तों संपन्न हो जाते हैं। अगर आपको वीडियो में कुछ एक प्रश्न में कुछ डाउट लग रहा है दोस्तों तो आपकी कमेंट्स का स्वागत है दोस्तों। आप बेझिझक कमेंट सेक्शन में जाकर उसका उत्तर बता सकते हैं, हमारे साथ डिस्कस कर सकते हैं। फिलहाल आज की वीडियो के लिए इतना ही दोस्तों, जल्द ही मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, नए लेक्चर के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।